जय हिंद साथियों। साथियों, आज बात करते हैं सेना भर्ती रैली से जुड़ी हर खबर के बारे में दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जो सेना भर्ती रैली है, रुकावट किस कारण से आ रही दोस्तों? दोस्तों, सेना भर्ती रैली हो या सेना भर्ती रैली की परीक्षा हो दोस्तों, सभी पोस्टपेड हो रही दोस्तों। इसका क्या कारण रहा है दोस्तों, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी इसी वीडियो के माध्यम से मिलेगी दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, उदयपुर, अलवर और अजमेर में जो सेना भर्ती रैली हुई थी, उसका अभी तक एग्ज़ाम किस कारण से नहीं हो रहा है दोस्तों। दोस्तों, कोविड नाइन्टीन के चलते कई सेना भर्ती रैलियाँ फिर से स्थगित हो चुकी है दोस्तों, और जो भी परीक्षा है वो भी पोस्टपोन हो चुकी है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सेना भर्ती रैली के लिए करीबन 25 जिलों के अभ्यर्थी जो है पच्चीस हज़ार के लगभग अभ्यर्थी है, वो सेना भर्ती रैली में भर्ती होने का इंतज़ार कर रहे हैं दोस्तों। दोस्तों, उदयपुर में इसी साल फरवरी माह के अंदर जो सेना भर्ती रैलियां हुई थी, उसकी लगभग करीबन तीन चार बार जो सेना भर्ती रैली की लिखित परीक्षा की घोषणा हुई थी, परंतु वो कोविड नाइन्टीन के कारण सेना भर्ती रैली की परीक्षा टाल दी गई थी दोस्तों। इसी प्रकार अलवर सेना भर्ती रैली जो अप्रैल माह के अंदर हुई थी और अजमेर जो सेना भर्ती रैली है वो जुलाई माह के अंदर हुई थी। समस्त राजस्थान की बात करें तो जो सेना भर्ती रैलियां पर अस्थायी रोक लगी हुई है दोस्तों। यानी दोस्तों, संभवतः अभी तक जो प्रक्रिया है सेना भर्ती रैली की, जो सेना भर्ती रैली के नए नियमों के कारण सेना भर्ती रैली की जो तैयारी है वो कम हो रही दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, संभव भर्ती प्रक्रिया और भर्ती नियमों में सरकार कुछ बदलाव कर रही है, उसकी तैयारी में है, जिसके कारण सेना भर्ती रैली की जो परीक्षाएं हैं और सेना भर्ती रैली का एग्जाम है वो सभी पोस्टपोन कर रहे हैं दोस्तों। हालांकि दौड़, शारीरिक परीक्षा, मेडिकल परीक्षण में सफल हुए अभ्यर्थी अब जल्द से जल्द लिखित परीक्षा की घोषणा करने के इंतजार में है दोस्तों, क्योंकि उन्हें करीबन एक वर्ष हो गया और उनकी लिखित परीक्षा का अभी तक कोई भी जो कन्फर्म नोटिफिकेशन नहीं आया दोस्तों। दोस्तों, इसके कारण प्रदेश के सभी युवा है वो अब सेना भर्ती रैली की तैयारी करने वाले हैं, उन्हें निराशा हाथ लग रही है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सेना भर्ती रैली की प्रदेश में कोरोना की दूसरी लहर के कारण जो सेना भर्ती रैली में जो अन्य जो परीक्षाएं हैं वो स्थगित नहीं की गई, वो भी परीक्षाएं हो गई, परंतु सेना भर्ती रैली की जो परीक्षाएं हैं वो बार बार स्थगित हो रही है दोस्तों। तो दोस्तों, इन तीन सेना भर्ती रैलियों में बात करें तो अलवर, उदयपुर और अजमेर के जो अभ्यर्थी है वो करीबन एक लाख अस्सी हज़ार अभ्यर्थी इस तीनों सेना भर्ती रैलियों में शामिल हुए थे दोस्तों। करीबन तीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थी है वो अलवर जिले से केवल जो शामिल हुए थे दोस्तों। इसी के आधार पर देखा जाए तो बाईस हज़ार अभ्यर्थी केवल नागौर जिले से इस सेना भर्ती रैली में भाग लिया था दोस्तों। करीबन एक हज़ार से कम अभ्यर्थी प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बारां जिले के अभ्यर्थी इन सेना भर्ती रैलियों में भाग लिया था। परंतु सबसे ज़्यादा जो युवा है अलवर और जो नागौर सेना भर्ती रैलियाँ हैं दोस्तों इसी के अंदर आते हैं, परंतु उन युवाओं को अब निराशा हाथ लग रही है। और इसी के साथ एक नई खुशखबरी आने वाली है दोस्तों, जल्दी जो लिखित परीक्षा है जो फरवरी और अप्रैल और जुलाई माह के अंदर जो सेना भर्ती रैलियां हुई थी उनकी लिखित परीक्षा जल्दी आयोजित की जानी है दोस्तों। दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर सकते हो दोस्तों। सेना भर्ती रैली की प्रत्येक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट जरूर करें दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इसी का मामला है वो संसद में गरमाया था, इसी के कारण जो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह, उन्होंने अब नई सेना भर्ती रैलियों की जो नई प्रक्रिया के आधार पर कुछ बदलाव करके सेना भर्ती रैलियों को आयोजन करना है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, प्रदेश में पिछले काफ़ी समय से लंबित सेना भर्ती रैली परीक्षाएँ, जो नई परीक्षाएँ भर्ती रैलियाँ जो मुद्दा है वो सोमवार को संसद में गूंजा। नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल ने शून्यकाल में राजस्थान की नई सेना भर्ती रैलियों प्रक्रियाओं का आयोजन और जो पूर्व में लंबित जो परीक्षाएँ हैं और सेना भर्ती रैलियाँ हैं उनको पूरा करवाने के लिए रक्षा मंत्री को यह दिशा निर्देश दिए थे दोस्तों और उनकी मांग उठाई थी दोस्तों। तो दोस्तों अब आपके लिए जल्दी सेना भर्ती रैलियों के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन और सेना भर्ती रैलियों के लिए खुशखबरी आने वाली है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अपनी तैयारी में जारी रखना, रिटर्न हो या अपनी जो फिजिकल प्रक्रिया है दोस्तों उसको जारी रखना, ताकि आपको जल्द से जल्द जो सेना भर्ती रैलियाँ आने वाली है उनमें अपना जो अवसर मिल सके दोस्तों। तो दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें और दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। और दोस्तों आप हमारे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हो काफ़ी संसद में गरमाने के बाद में जो सेना भर्ती रैलियों के जो नए नए नोटिस आ रहे हैं दोस्तों, उसमें चुनावी रैलियां हो सकती है, परंतु सेना भर्ती रैली क्यों नहीं दोस्तों। यानी वही युवा है जो चुनावी रैलियों में जाते हैं, वही युवा है जो सेना भर्ती रैली में भाग लेते हैं दोस्तों। परंतु सेना भर्ती रैली के नए नियम आने के कारण कई सेना भर्ती रैलियाँ वो रुक रही है और कई सेना भर्ती रैलियों में जो विकट परिस्थिति आने के कारण वो सेना भर्ती रैलियाँ अभी तक नहीं हो पाई है दोस्तों। तो दोस्तों जल्दी अपनी जो नए आने वाली जो सिरे से सेना भर्ती रैली है उसके लिए आप अपनी तैयारी जारी रखना दोस्तों। दोस्तों एक खास बात हम अब आप आपको बता देते हैं कि सेना भर्ती रैली में यदि आप किसी भी एक ए आर ओ से सेना भर्ती रैली देख रहे हो तो उसी ए आर ओ से सेना भर्ती रैली देखना, अन्यथा आप किसी भी प्रक्रिया से गुजरे हुए अभ्यर्थी अपने सेना भर्ती रैली में जो सफलता हासिल नहीं कर पाओगे दोस्तों। यानी जिस ए आर ओ से आप सेना भर्ती रैली देख रहे हो, उसी ए आर ओ के लिए आप नया फॉर्म अप्लाई करना दोस्तों। अन्यथा आप दूसरे ए आर ओ के जो डॉक्यूमेंट बनवा कर सेना भर्ती रैली में जाओगे तो वहाँ से आपको सारी प्रक्रियाएँ होने के बाद में वापस निकाल देंगे दोस्तों। दोस्तों, ये सभी सेना भर्ती रैली में नए नियम आ रहे हैं दोस्तों, उसके कारण आप अपनी सेना भर्ती रैली की तैयारी अपने ए आर ओ के तहत ही होने वाली सेना भर्ती रैली में जाए और जो भी आपके लिए सेना भर्ती रैली का नोटिफिकेशन आए उसमें पूरी जानकारी पढ़ने के आधार पर ही अपना फॉर्म अप्लाई कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों ओके, इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।